दोस्तों जस्क 3 मन्थ पहले Redmi budget range पर Redmi 12 5G को launch किया था और यह जो phone launch करने वाला है ना उससे भी कब price पर super budget range पर आपको 5G connectivity देखने के लिए मिल जाएगा तो दोस्तों 6th of December Redmi का event है and Redmi इस event पर एक ही साथ Redmi 13C 4G variant and 5G variant दोनों फोन एक ही event पर आपको launch देखने के लिए मिल जाएगा और आज इस वीरे के साथ में share करूँगा Redmi का इस दोनों फोन के साथ आपको क्या specification बगड़ा देखने के लिए मिल रहा है and India market के लिए इसका price range आपको क्या देखने के लिए मिलेगा तो दस्तों पड़ावट like कर दीजिए अन तक देखिए वीडियो को and obviously subscribe करके notification को press करके all कर दीजिए देखिए दोनों फोन के साथ मतलब 4G and 5G दोनों फोन के साथ आपको same to same display देखने के लिए मिल जाएगा 6.74 inch ही का HD+, Full HD नहीं है आपको देखने के लिए मिलेगा बट 90 Hz का आपको refresh rate का बड़ाबर support देखने के लिए मिल जाएगा water drop notch पर एडिस्प्ले आएगा and water drop के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा 8MP का selfie camera and back side pad दोनों फोन के साथ ही आपको 50MP का main camera देखने के लिए मिलेगा and useless 2MP का जो macro camera होता है ओ भी आपको देखने के लिए मिलेगा देखिए back section and front section से आप full HD video recording भी कर सकते हो जो build quality है Redmi का 12C थाना same to same आपको दर polycarbonate का build quality दोनों फोन के साथ आपको same to same build quality देखने के लिए मिलेगा 3 color का option देखने के लिए मिलेगा green type का color है white type का style एक color launch होगा and obviously एक black variant भी रहेगा देखिए processor का section पर आपको इदर difference definitely देखने के लिए मिलेगा क्योंकि 4G जो variant है आपको इदर हिलियो नहीं है जी स्रिसकांडर G85 बला processor देखने के लिए मिलेगा Mediatek का and आपको इदर जो 5G variant देखने के लिए मिल रहे है ना काफी अच्छा processor है आपको इदर Mediatek Dimensity का 6100 प्लस बला processor निव प्रोसेसर देखने के लिए मिल रहे है ओविसली 5G connectivity भी देखने के लिए मिल जाएगा 4G जो variant है ना G85 का आपको इदर अन्तुत स्कोर देखने के लिए मिलेगा 266,000 मतलब जो price range पर launch करने वाला है ना Redmi इस price range को rates की according जो processor आपको देखने के लिए मिल रहे है वो आच्छा है 4G की हिसाब से बट 5G में आपको इदर आन्तुत स्कोर देखने के लिए मिलेगा 4,13,000 जी यहां दोस्तों जो snapdragon का 4GN2 वाला जो processor है ना नियर एबाउट उस तरह कहीं आपको performance इस processor के साथ देखने के लिए मिल जाएगा अच्छा प्रोसेसर है बहुत ज्यादा प्रोसेसर इस देखने के लिए नहीं मिल रहे है बट काफी अच्छा प्रोसेसर है देखिए बैटरी का section पर 5000 इमीच का बैटरी बंडेल होके आपको hyperos का update definitely दोनों phone के साथ ही आपको देखने के लिए मिल जाएगा तो price बगेरा आपको क्या देखने के लिए मिल रहा है देखिए दोस्तों 4G जो variant है ना 4G का base variant 4GB RAM 64GB का option रहेगा and 3GB का variant भी हो सकता है but confirm नहीं है पर जो price होगा definitely under 7000 के under आपको देखने के लिए मिल जा जाएगा क्योंकि 10,000, 10,000 to 11,000 के segment पर Redmi का अपना 12 5G एवल एवल है और उस phone का build quality है glass build quality है आपको उधर जो processor ओभी snapdragon का देखने के लिए मिलता है बट आपको इधर जो देखने के लिए मिल रहा है ना 5G variant में सेम कुसम उस तरह का इस specification आपको देखने के लिए मिल जाएगा बट इधर आपको water drop notch देखने के लिए मिल रहा है और 12 5G के साथ आपको पांच होल देखने के लिए मिला था तो under 9,000 में definitely आपको 5G variant देखने के लिए मिल जाएगा जो price range है ना price range killer होने वाला है और जो specification है जो इधर design वगड़ा है सब कुछ हमको तो ठीक था कि लग रहा है दोस्तों आपका opinion क्या है आपको कैसा लग रहा है आप commentation पर comment करके हमको बताइए launch के बाद फिर से एक वीडियो लेकर आऊँगा आपके लिए फटापट आप subscribe कर देजिए और wait किजिए next video का